आज मैं उनके लिए बताऊँगा माता बहनों के लिए जिनको सफ़ेद पानी की बीमारी है, सफ़ेद पानी की बीमारी ठीक नहीं हो रही है। देखो भाइयों, बहुत अच्छा पौधा लाया हूँ। इस पौधे को बोलते हैं, ये बेल चलती है इस तरह की, इसे कहते हैं जलजमनी। जलजमनी कहते हैं, आप क्या करेंगे, इनके पत्ते ले जाएँ, इनको सुखा लें, छाया में सुखाने के बाद इसका पाउडर बना लें। इसमें इसे 10-15 ग्राम एक कटोरी पानी में डालें, आप देखेंगे उस पानी को ये 10-15 मिनट के अंदर जमा देती है। और उनके लिए बताऊँगा माता बहनों को जिनको सफ़ेद पानी की बीमारी है, उनको क्या करना है, इसकी जड़ लेनी है। सौ ग्राम जड़ जलजमनी की लेनी है, सौ ग्राम जड़ जलजमनी की लेनी है और सौ ग्राम ही अश्वगंधा लेना है भाइयों, और सौ ग्राम लेनी है शतावरी। फिर बता दूँ, शतावरी लेनी है और सौ ग्राम ही भाइयों देसी बबूल का गोंद लेना है। और इनको अच्छी तरह से मिला लें। मिलने के बाद में इसमें सौ ग्राम ही धागे वाली मिश्री डालनी है। डाल करके पाउडर को किसी कांच के बर्तन में भर के रख लें। इसमें से दो चम्मच सुबह खाली पेट पानी के, ताज़ा पानी के साथ लेना भाइयों। इसे लेने के बाद एक घंटे कुछ खाए नहीं माता बहन, इसीलिए शाम को खाली पेट लेना। इसे लेने के बाद एक घंटे तो कुछ खाए नहीं। आप देखेंगे कुछ दिन के अंदर, पंद्रह बीस दिन के अंदर धीरे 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 सफ़ेद पानी की बीमारी पूरी तरह ठीक हो जाती है जल जमनी के पाउडर से, अश्वगंधा से, शतावरी और बबूल के गोंद से। भाई मेरा वीडियो चल रहा है तो लाइक करिए, शेयर करिए, फॉलो जरूर करिए। धन्यवाद।